कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। और इस वीडियो में प्यारे बच्चों मैं आपको बताने वाला हूं एनसीईआरटी गणित prashnawali 3.3 के जितने भी सारे क्वेश्चन हैं उन सभी को हम रापची के स्टाइल में समझने का पूरा प्रयास करेंगे। तो प्यारे बच्चों आइए एक ही क्वेश्चन लेते हैं और कॉन्सेप्ट के साथ प्यारे बच्चों हम क्या करते हैं तो क्लियर करते हैं, ठीक है। बड़ा मजा आने वाला है। और प्यारे बच्चों इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा, यानी इसका नोट्स भी आपको मिल जाएगा हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप में। अगर आप नहीं जुड़े हुए हैं तो हमारा नंबर है, नोट कर लीजिए, पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस, ठीक है प्यारे बच्चों, वहां पे आपको मिल जाएंगे। चलिए प्यारे बच्चों हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं और इसका हम पहला प्रश्न ले लेते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं कि पहला प्रश्न क्या कहता है। पहला प्रश्न कहता है, यानी इसका हेडिंग लाइन पहले पढ़ लेते हैं। कहता है कि निम्नलिखित समीकरण युग्म को प्रतिस्थापन विधि से हल कीजिए। कहने का मतलब पहला में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, जितने भी समीकरण दिए गए हैं, उन सभी को हमें क्या करना है, प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करना है। बड़ा मजा आने वाला है। आइए हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों ये हमारे पास पहला का पहला प्रश्न है, इसको हम मान लेते हैं समीकरण एक और इसको मान लेते हैं समीकरण दो। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करेंगे। तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्रतिस्थापन विधि। क्या लिखेंगे बाबू, प्रतिस्थापन, ओके, प्रतिस्थापन विधि। तो हमने लिख दिया प्रतिस्थापन विधि। उसके बाद क्या करेंगे प्यारे बच्चों, पहले समीकरण में देखोगे क्या दिया गया है कि x प्लस के y बराबर में चौदह दिया गया है ना। हम क्या करेंगे, यहाँ से x की वैल्यू ज्ञात कर लेंगे। तो अगर हम ज्ञात करें x की वैल्यू तो x बराबर में यहाँ पे चौदह, तो चौदह। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना कि ये प्लस के y है, पक्षांतर करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा माइनस के y। हमने पक्षांतर कर दिया। अगर हम पक्षांतर करते हैं, अगर प्लस का होता है तो माइनस का हो जाता है और जो माइनस का होता है वो प्लस का हो जाता है। इस बात को ध्यान रखना। तो x बराबर ये आ गया, इसको हम मान लेते हैं समीकरण तीन। क्या मान लेते हैं प्यारे बच्चों, समीकरण तीन। और यही x का मान हम क्या करते हैं, समीकरण दो में डाल देते हैं। तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्यारे बच्चों, क्या लिखेंगे कि x का मान समीकरण दो में डालने पर। तो यहाँ पे लिख देते हैं प्यारे बच्चों, ये x का मान है ना, या फिर समीकरण तीन का मान दो में डालने पर, ऐसे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो लिखते हैं यहाँ पे प्यारे बच्चों की समीकरण तीन का मान, तीन का मान किस में डाल दे बाबू, दो में डाल देते। मान समीकरण किस में डाल दें, समीकरण दो में रखने पर। क्या लिखेंगे बाबू, रखने पर। कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत बाबू। तो हमारे पास समीकरण तीन का मान दो में रख रहे हैं, तो दो हमारे पास ये है ना, तो ये क्या है प्यारे बच्चों, आपको पता है ना, ये दिया गया, इधर हम ले आते, नहीं आएगा क्या, नहीं आएगा। चलो x माइनस के वाई और बराबर में चार दिया गया है, है ना। अब हमें तीन का मान रखना है इसमें, तो तीन हमारे के पास क्या है कि x बराबर चौदह माइनस वाई है, तो जहाँ जहाँ x है वहाँ पे आपको चौदह माइनस वाई रखना है। तो x के जगह पे आइए हम पुट करते हैं चौदह माइनस के वाई और माइनस की ये पहले से वाई, तो वाई बराबर में ये चार है तो चार हमने कर दिया। अब प्यारे बच्चों यहाँ से याद रखना माइनस वाई माइनस वाई क्या होगा बाबू, यानी माइनस के एक वाई माइनस के एक वाई माइनस के दो गो वाई होगा और बराबर में ये चार है तो चार। अब ये प्लस का चौदह है, पक्षांतर कर देंगे तो माइनस का चौदह हो जाएगा ना। तो अब हम इसको सॉल्व करेंगे प्यारे बच्चों, इस साइड हम क्या करते हैं सॉल्व करते हैं। तो जरा ध्यान से देखना, ये हो जाएगा माइनस के दो वाई, दो वाई और बराबर में क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, चार में से चौदह घटाएंगे तो माइनस के हो जाएगा दस, क्या हो जाएगा माइनस के दस। अब ये माइनस से माइनस कैंसिल, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि y की वैल्यू आ गई बाबू दस और दो गुना में है तो बट्टा में आ जाएगा, यानी जब गुना में रहते हैं पक्षांतर करते हैं तो बट्टा में चल जाता है, यानी भाग के रूप में चला जाता है। अब इसको काटेंगे दो पंचे दस, ये दस से कट गया तो कहने का यानी पाँच से कट गया, तो y की वैल्यू जो आ गई बाबू पाँच आ गई, तो हम कह सकते हैं y का मान हमारे पास पाँच आया। अब यही y का मान समीकरण एक में रख दो, दो में, किसी में भी रख दो या तीन में, हमारे पास x का मान आ जाएगा प्यारे बच्चों। तो आइए हम रखते हैं यहाँ पे, इस साइड हम कर लेते हैं, ये y का मान है ना, हम लिखते हैं कि y का मान क्या लिखेंगे बाबू, y का मान समीकरण किस में रख दें, तो चलो हम समीकरण एक में रख देते हैं। एक में रखने पर, एक में लिखेंगे रखने पर, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू। तो हमने एक में रखा तो हमारे पास समीकरण एक क्या दे रखा है वो देखना है। तो समीकरण एक ये दिया गया है हमारे पास x प्लस वाई बराबर चौदह, तो हम लिखते हैं x प्लस में y बराबर में चौदह दिया गया है, ठीक है। अब हम इसमें क्या करेंगे प्यारे बच्चों, मान पुट करेंगे। y का मान पाँच है ना, यहाँ पे लिखते हैं प्यारे बच्चों x और प्लस में y के जगह पे हम लिख देते हैं पाँच, तो हम लिखा पाँच और बराबर में ये चौदह तो चौदह, तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी बाबू, चौदह है तो चौदह, ये प्लस का है तो पक्षांतर करेंगे तो माइनस का पाँच हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये हो गया, इसलिए हम कह सकते हैं कि x के बराबर जो आ गया चौदह में से पाँच गया तो नौ, तो x का मान जो आ गया प्यारे बच्चों नौ आ गया और y का मान आ गया पाँच, तो ये हमारे पास आंसर हो गया। तो हम कह सकते हैं कि अतः, अतः लिखेंगे हल बराबर हल x बराबर जो हो जाएगा नौ, देन y बराबर हो जाएगा हमारे पास पाँच, और यही हमारे पास क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो आपने पहला का पहला प्रश्न जो है बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। आइए प्यारे बच्चों हम दूसरा प्रश्न सॉल्व करते हैं। ये हमारे पास दूसरा प्रश्न है, कहता है एस माइनस टी बराबर तीन, इसको हम मान लेंगे समीकरण एक। चलो हम समीकरण एक मान लेते हैं। ये हमारे पास है समीकरण दो, तो हम दोनों को क्या करेंगे सॉल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ये एस माइनस टी है ना, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, चलो यहाँ से हम लिखते हैं हल, ओके, हम हल कर रहे हैं और किस विधि से, तो प्रतिस्थापन विधि से। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं प्रतिस्थापन, ओके, प्रतिस्थापन विधि से। ओके, चलो प्रतिस्थापन विधि से लिख दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे क्या करेंगे, s माइनस टी है ना, तो हम क्या करते हैं इसमें s की वैल्यू ज्ञात कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। या फिर आप चाहो तो ऐसे ऐसे ही रहने दो, s माइनस के t और बराबर में तीन है तो तीन, तो हम चलो s की वैल्यू ज्ञात कर लेते हैं। अगर हम यहाँ से s की वैल्यू ज्ञात करें तो हम कह सकते हैं बाबू कि s बराबर जो हो जाएगा, ये तीन है तो तीन माइनस है t, पक्षांतर करेंगे तो प्लस का t हो जाएगा, है ना। इसको मान लेंगे बाबू समीकरण क्या मान ले, तो इसको मान लेते हैं समीकरण बाबू तीन मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। उसी तरीके से अब जो हम प्यारे बच्चे सॉल्व करेंगे किसको, तो अब हम सॉल्व करते हैं इसको, नीचे वाले को। यहाँ हमारे पास समीकरण दूसरा क्या है कि s बट्टे तीन है, क्या है बाबू, s बट्टे में तीन और प्लस में t बट्टे में दो है और बराबर में छः है। इसको सॉल्व करते हैं, तीन दो का एलसीएम लेंगे तो छः होता है, है ना। तीन दूनी छः यानी भाग देंगे दो आएगा, दो से s में गुना करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, दो एस हो जाएगा और प्लस में यहाँ दो से छः में भाग देंगे तो हमारे पास तीन होगा, तीन से टी में गुना करेंगे तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि तीन टी होगा और बराबर में हमारे पास छः हो जाएगा, इसके नीचे एक छिपा रहता है। अब यहाँ से क्या करेंगे प्यारे बच्चों, आर पार गुना कर लेंगे, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन गुना कर लेंगे, यानी कैंचिया गुना कर लेंगे। तो चलो हम प्यारे बच्चों कैंचिया हम गुना कर लेते हैं, इससे इसमें गुना, इससे इसमें गुना करेंगे। तो आइए गुना करेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा टू एस और प्लस में थ्री टी, ओके, और बराबर में क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, छः से छः में गुना करेंगे तो छत्तीस। इसको मान लेंगे समीकरण चार। क्या मान लें बाबू, समीकरण हम मान लेते हैं चार। ओके, हमने चार मान लिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब यहाँ से करते क्या है, यहाँ से देखो हम क्या करेंगे कि समीकरण तीन का मान चार में रख देते हैं, यानी s का मान समीकरण चार में रख देते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, क्या लिखेंगे कि समीकरण, यहाँ पे लिखते हैं कि समीकरण तीन का मान, क्या तीन का मान जो है प्यारे बच्चों किसमें रख दे, मान समीकरण रख देते हैं चार में, समीकरण चार में, ओके, रखने पर, रखने पर कोई दिक्कत नहीं दिक्कत प्यारे बच्चों। तो चौथा हमारे पास ये है, क्या दिया गया है हमारे पास समीकरण टू एस और प्लस में दिया गया है थ्री टी और बराबर में दे रखा है कितना, छत्तीस दिया गया है, तो हम लिखेंगे छत्तीस। अब s की वैल्यू हमारे पास तीन प्लस टी है, तो s के जगह पे तीन प्लस टी रखेंगे, तो ये दो है, तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों दो लिखेंगे, s के जगह पे हम लिखेंगे क्या, तीन प्लस टी, तो यहाँ पे लिखते हैं तीन प्लस में हम टी लिख देते हैं, हमने लिख दिया और ये ब्रैकेट लगा देते हैं और फिर प्लस में थ्री टी है तो थ्री टी और बराबर में हमारे पास छत्तीस तो छत्तीस। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो दो से तीन में गुना करेंगे तो छः और प्लस में दो से टी में गुना करेंगे तो दो टी और प्लस में ये तीन टी, ओके, और बराबर में हो जाएगा छत्तीस। हम क्या करते हैं दो टी और तीन टी दोनों को ऐड कर लेते हैं, दो टी और तीन टी हो जाएगा पाँच टी।
ओके, और बराबर में छत्तीस, और ये प्लस का छः है, पक्षांतर करेंगे माइनस का छः, तो हम कह सकते हैं कि पाँच टी बराबर जो हो जाएगा, छत्तीस में छः गया तो तीस, ये तीस आ जाएगा। अब हम यहाँ से काट सकते हैं ना, क्या काट सकते हैं बाबू, इसको हम काट सकते हैं कि पाँच छक तीस, है ना, पाँच छक जो है वो तीस काट दिए तो टी की जो वैल्यू आ गई बाबू छः आ गई, तो टी की वैल्यू हमारे पास छः आ गई आंसर, ठीक है। अब हम टी का मान निकालिए, अब एस का मान निकालेंगे तो हम लिख सकते हैं कि टी का मान समीकरण किसमें रख दे, किसी में भी रख सकते हैं, हमारे पास आ जाएंगे। तो हम यहाँ से हम निकाल रहे हैं, ये टी का मान छः है ना, तो हम लिखते हैं टी का मान समीकरण, चलो इसमें रख देते तीन में रखने पर, तो यहाँ पे लिखते हैं कि टी का मान, ओके, समीकरण किसमें रख दे बाबू, समीकरण तीन में रखते हैं, ठीक है, तीन में रखने पर, ओके, रखने पर, तो हमारे पास तीन क्या है प्यारे बच्चों, तीन हमारे पास s बराबर तीन प्लस टी है, तो s बराबर लिखेंगे प्यारे बच्चों क्या, s बराबर लिख देते हैं, s बराबर तीन प्लस में टी हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब यहाँ से करेंगे क्या, s है तो हम लिखेंगे s और बराबर तीन है तो तीन और प्लस में t की वैल्यू हमारे पास छः तो छः लिखेंगे। यहाँ से क्या कर देंगे, s बराबर जो होगा छः और तीन कितना हो जाएगा, ने हो जाएगा, यानी नौ हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों जो हमारे पास जो आंसर आया ना वो कितना आ गया, नौ आ गया, है ना, नौ आ गया, इसलिए हम कह सकते हैं s बराबर नौ। तो हम लिखेंगे क्या प्यारे बच्चों, अतः हल बराबर, तो लिखते हैं अतः हल बराबर, हल बराबर क्या, कहने का मतलब s का मान आ गया नौ और t का मान आ गया छः, यही हमारे पास आंसर आ गया प्यारे बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो आपने इस प्रश्न को बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अगला प्रश्न ले लेते हैं, है ना। तो अगला प्रश्न यानी ये दूसरा है, इसको हम सॉल्व कर लिए, तीसरा देख लेते हैं, ये तीसरा है ना। इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं प्यारे बच्चों। तीसरा क्या कहता है कि तीन एक्स माइनस वाई बराबर तीन है और नौ एक्स माइनस तीन वाई बराबर नौ है, तो कोई दिक्कत नहीं, इसको मान लेंगे समीकरण एक और इसको मान लेंगे समीकरण हम दो। तो यहाँ पे देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखते हैं हल, ओके, जरा गौर से ध्यान से देखना कि ये जो तीन एक्स माइनस के वाई बराबर जो तीन दिया गया है, समीकरण एक जो दिया गया है, वही हम बात करें, हमारे पास क्या है, नौ एक्स माइनस के तीन वाई बराबर में नौ दिया गया है, ये समीकरण दो दिया गया है, है कि नहीं। अगर हम इसको सॉल्व कर ले प्यारे बच्चों, इसमें अगर तीन कॉमन ले लेते हैं, मान लो शायद नहीं सिलेक्ट किया, कोई बात नहीं, तीन कॉमन लेंगे प्यारे बच्चों तो हमारे पास क्या होगा, तीन तीन नौ यानी तीन एक्स और माइनस में इसमें तीन से तीन में भाग देंगे तो हमारे पास सिर्फ वाई आएगा और बराबर में नौ आएगा। तो हम काट सकते हैं, तो हम इसको काटेंगे कैसे प्यारे बच्चों, तो इसको हम काट सकते हैं बड़ा आसानी से, तीन तिहाई नौ काट दिए, कॉमन तो लेने आता है, जो कॉमन लेते हैं उससे हम क्या करते हैं, उसमें भाग देते हैं, यानी तीन कॉमन लिए तो तीन से नौ एक्स में भाग देंगे तो तीन एक्स होगा, माइनस तीन से नौ तीन वाई में भाग देंगे तो सिर्फ वाई बचेगा, है ना। तो हमारे पास आया प्यारे बच्चों तीन एक्स माइनस की वाई और बराबर में तीन। तो हमारे पास इसको मान लेंगे समीकरण, चलो इसको मान लेते हैं समीकरण, क्या मान लें, समीकरण चार तीन मान लेते हैं, हमने तीन मान लिया। तो आप देख सकते हो कि समीकरण तीन एक्स माइनस की वाई बराबर तीन है और यहाँ भी तीन एक्स माइनस वाई बराबर तीन है, यानी समीकरण तीन और समीकरण एक ये दोनों बराबर है। जब बराबर आ गया इसका मतलब अनंत हल होंगे। कैसे अन, अनंत हल होंगे, जैसे ए वन बटा ए टू कॉमा बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू पे तुलना करेंगे तो तीनों बराबर होंगे <coughs> तीनों बराबर होंगे, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि ये अनंत हल होंगे। जैसे आप तुलना किए होंगे कि ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा में बी टू बराबर सी वन बटा में सी टू, इस प्रकार के आएंगे जब इसको तुलना करेंगे, क्योंकि ये तीनों बराबर, ये भी समीकरण और ये भी समीकरण दोनों बराबर है ना, इसलिए तो हम कह सकते हैं कि अतः दोनों समीकरण दोनों समीकरण समीकरण बराबर है, बराबर है है इसलिए इसका अनंत हल होंगे। क्या होंगे बाबू, अनंत हल होंगे, हल होंगे। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो हमने ये लिख दिया। आइए प्यारे बच्चों अगला प्रश्न ले लेते हैं। हम यहाँ पे चौथा प्रश्न सॉल्व करते हैं। ये पॉइंट वाला है ना, तो पॉइंट वाला से हमें डरना नहीं है, ठीक है। आप चाहो तो पॉइंट हटा करके बट्टे में पॉइंट हटता है तो एक आता है और उसके बाद जितनी संख्या आती है उतनी जीरो रखते हैं, ठीक है। तो वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा लंबा हो जाएगा, तो मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ। आप गौर से देखेंगे कि दशमलव के बाद एक अंक है, यहाँ भी दशमलव के बाद एक अंक है, यहाँ भी दशमलव के बाद एक अंक है। तो दशमलव के बाद एक अंक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इस दशमलव को हटाने के लिए इस पूरे में हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, दस से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा हट जाएगा, ठीक है। कैसे हटेगा वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो यहाँ पे लिखेंगे हल, तो मैंने लिखा हल, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, हम प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व कर रहे हैं प्यारे बच्चों। तो ये जो हमारे पास है, हमारे पास क्या है, देखो इसमें अगर गुना करेंगे दस से, तो हम यहाँ पहले ये समीकरण हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, तो समीकरण ये हमारे पास एक है और ये हमारे पास दो है। हम क्या करेंगे, समीकरण एक में दस से गुना करने पर लिखेंगे। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं प्यारे बच्चों कि समीकरण, यहाँ पे लिखते हैं समीकरण एक में एक में दस से गुना करने पर, ठीक है, क्या लिखेंगे, गुना करने पर, करने पर। तो जब हम 10 से गुना करेंगे तो समझो कि ये आ जाएगा दो एक्स और प्लस की ये तीन वाई और बराबर में एक दशमलव तीन में इसमें भी दस से गुना करेंगे तो हमारे पास सिर्फ तेरह आएगा। इसको मान लेंगे समीकरण हमारे पास क्या, तीन मान लेंगे। उसी तरीके से समीकरण एक में दस से गुना करने पर एवं एवं समीकरण, समीकरण किसमें, तो बाबू दो में, दो में भी, दो में भी दस से गुना करने पर, गुना करने पर, ओके, करने पर, तो हम दस से गुना कर देते, इसमें भी, इसमें भी गुना करेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा बाबू, फोर एक्स प्लस के पाँच वाई और बराबर में क्या हो जाएगा तेईस। ओके, ये समीकरण हो जाएगा चार। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों, तीन और चार हमने कर दिया। अब देखो कहोगे सर दस से गुना किए तो ये सब कैसे आया, तो प्यारे बच्चों मैं आपको यहाँ पे सिखाता हूँ। देखो अगर हम जीरो दशमलव दो में दस से गुना करेंगे तो कितना, जीरो दशमलव दो में अगर हम दस से गुना कर देंगे तो कितना होगा, दशमलव हटेगा, दशमलव के बदले एक और दशमलव एक संख्या तो एक जीरो, ये दस से दस कैंसिल तो दो बचेगा ना, वाई है तो वाई लगा देंगे। उसी तरीके से जीरो दशमलव तीन में दस से गुना करेंगे तो तीन वाई हो जाएगा, है ना, एक दशमलव तीन में दस से गुना करेंगे तो तेरह हो जाएगा। तो ये सब आपने समझ लिया, ये सब नॉर्मल बात है ना, तो ये सब सीखो, ये सब जो है ना अच्छी बातें हैं, है ना, थोड़ा सा सीखना चाहिए, स्मार्ट होना चाहिए आप लोगों को। ओके, तो आपने ये सीख लिया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, देख लेना, ये आ गया। अब क्या करते प्यारे बच्चों, इसमें भी x का मान निकाल लेते, इसमें भी x का मान निकाल लेते। तो समीकरण तीन में हम x का मान निकाल लेते, क्या दिक्कत है, चलो हम सॉल्व करते हैं प्यारे बच्चों। इसमें हम कैसे निकालेंगे तो जरा ध्यान से देखना, हम डायरेक्ट कर रहे हैं, डायरेक्ट x का मान, तो x लिखें, बराबर है बीच में तो बराबर तेरह है ना, तो तेरह कर दो। अब ध्यान से देखना, ये प्लस के तीन वाई पक्षांतर करेंगे तो माइनस के तीन वाई हो जाएगा, हमने माइनस के तीन वाई कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब जब x लिखे तो दो तो गुना में था, बराबर से उधर ले जाएंगे तो क्या जाएगा बाबू, बट्टा में जाएगा, तो हमने बट्टा में रख दिया। तो x की वैल्यू ये आ गई, इसको आप कोई भी समीकरण मान सकते हो, तो इसको मान लेते हैं पाँच, समीकरण पाँच मान लेते हैं, चलो इसको मान लेते हैं समीकरण पाँच, ठीक है, हमने पाँच मान लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसमें देख लेना कि इसको भी सॉल्व करेंगे, डायरेक्ट हम x का मान निकाल रहे हैं प्यारे बच्चों, तो हम x का मान निकालेंगे तो जरा ध्यान से देखना कैसे आएगा प्यारे बच्चों। यहाँ पे हम क्या करते हैं, x का मान निकाल लेते हैं, जरा ध्यान से देखना। पहले क्या करेंगे बाबू, x निकाल रहे हैं ना, तो बराबर के बाद तेईस है ना, तो हम लिखेंगे क्या तेईस, हमने तेईस लिख दिया। ओके, प्लस के पाँच वाई पक्षांतर करेंगे तो माइनस के पाँच वाई हो जाएगा, तो माइनस के पाँच वाई कर दिया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, चार गुना में है, बराबर से उधर ले जाएंगे तो बटा में आ जाएगा, तो हमने बटा में रख दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। इसको मान लेंगे समीकरण हमारे पास छः हो जाएगा, तो समीकरण हम इसको छः मान लिए। ओके, अब हम क्या करेंगे बाबू, समीकरण पाँच का मान छः में रख देते हैं या समीकरण छः का मान पाँच में रख देते हैं, कोई भी रखेंगे कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों। तो आइए हम यहाँ पे लिखेंगे क्या प्यारे बच्चों, तो यहाँ पे लिखते हैं कि समीकरण, क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों कि समीकरण पाँच का मान जो है बाबू किसमें, समीकरण छः में रखने पर, तो चलो छः में रख देते, हेलो है ना, छः में चार लिख दिया ना, समीकरण पाँच का मान छः ऐसे होगा, ठीक है, छः में रखने पर, ओके, रखने पर हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब यहाँ से क्या करते हैं, हमने तो पाँच का मान छः में रख रहे हैं, तो पाँच का मान छः में, तो छः पहले ये हमारे पास है, तो जहाँ x है वहाँ पे ये रख देंगे। तो x के जगह पे हम क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, तेरह माइनस के तीन वाई और बटा में दो बराबर में, उसी तरीके से तेईस माइनस में पाँच वाई और बराबर में चार। कहने का मतलब इस x के जगह पे इस x का वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दिया है, ठीक है। अब यहाँ से आर पार गुना करेंगे, यानी कैचिया गुना करेंगे, या यूं कह लो भाई तिरछा गुना कर लेंगे, तो हम तिरछा गुना कर लेते हैं। क्या दिक्कत है प्यारे बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है। चार से इसमें गुना करेंगे, तेरह चौका बावन माइनस में तीन चौके बारह वाई बराबर में दो, तेईस दूना कितना होता है, छियालीस होता है, सुनते हैं, माइनस पाँच दूना कितना होता है भाई, दस वाई होता है, है ना। इसमें कहने वाली क्या बात है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, माइनस के बारह वाई, अब ये माइनस के दस वाई पक्षांतर करेंगे तो प्लस का दस वाई हो जाएगा ना, और बराबर में ये छियालीस तो छियालीस। अब देखो प्लस का बावन है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का बावन हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करेंगे प्यारे बच्चों, माइनस के बारह वाई प्लस के दस वाई, तो हम कह सकते हैं माइनस के दो वाई होगा और बराबर में छियालीस में से बावन घटाएंगे तो चार यानी छः हो जाएगा। कितना हो जाएगा, वो भी माइनस का छः हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको हम कटम कटम करेंगे, तो ये माइनस से माइनस कैंसिल, तो हम यहाँ से दो से काट सकते, दो तिहाई छः काट दिया हमने, तो y की वैल्यू तो हम कह सकते हैं कि y बराबर जो आ जाएगा प्यारे बच्चों वो कितना, तीन आ जाएगा, और ये हमारे पास एक आंसर निकल करके आ गया। अब यही y का मान प्यारे बच्चों हम किसी में भी रख दें, एक में, दो में, तीन में, चार, किसी में भी रख दें तो हमारा x का मान निकल जाएगा। तो हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ से हम निकाल लेते हैं, ठीक है। आओ हम निकालते हैं, क्या करेंगे, y का मान किस में रख दे कि जल्दी से फटाक से निकल जाए, तो प्यारे बच्चों y का मान हम रख देते हैं, चलो पाँच में रख देते हैं। हम यहाँ पे लिख देते हैं y का मान जो है ना बाबू समीकरण, समीकरण पाँच में रखने पर, पाँच में रखने पर, रखने पर, ओके। तो पाँच हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, ये देख लेना, क्या दिया गया, x है तो हम लिखेंगे x बराबर तेरह, तो हम लिखेंगे तेरह, उसके बाद माइनस तो माइनस तीन तो तीन गुने में y, y की वैल्यू तीन है तो हम तीन लिखेंगे, और बटा में क्या है बाबू, बटा में दो है तो हम दो लिख लेंगे, हमने लिख लिया। अब यहाँ से क्या करेंगे, x बराबर तेरह माइनस तीन तिहाई नौ और बट्टे में दो, तो कह सकते हैं कि x की वैल्यू आ जाएगी तेरह में से नौ गया तो नौ चार तेरह चार और बटा में दो, तो इसको हम काटेंगे तो चार से, तो हमारे पास कितना आ जाएगा x बराबर प्यारे बच्चों, काटेंगे तो दो आ जाएगा। तो कहने का मतलब हमारे पास जो आंसर आया प्यारे बच्चों, x का मान दो आया और y का मान तीन आया, तो ये हमारे पास आंसर आ गया। कोई दिक्कत प्यारे बच्चों, हेलो, है ना।
तो कोई दिक्कत नहीं होगा, है ना, आपने समझ लिया। तो इसी प्रश्न को हम अभी सॉल्व किए हैं। आइए पांचवा प्रश्न हम सॉल्व करते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे लिख लेते हैं सबसे पहले हल, और हम सॉल्व कर रहे हैं प्यारे बच्चों प्रतिस्थापन विधि से। हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको समीकरण एक मान लेते हैं और इसको हम समीकरण दो मान लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से क्या करते हैं प्यारे बच्चों, जरा ध्यान से देखना, लिखेंगे क्या प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे देखो रूट के अंदर दो है, एक्स नहीं है, यहाँ भी रूट के अंदर तीन है, वाई नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा टाइपिंग में है ना, ये ऐसे ही कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको हम सॉल्व करें पहले वाले को, तो पहले वाले को सॉल्व कर लिख लेते हैं, नहीं तो आप लोग भुतला जाओगे। दो एक्स है और प्लस में रूट अंडर तीन वाई है बराबर में जीरो। इसको हम सॉल्व कर रहे हैं। कैसे सॉल्व करेंगे, एक्स का मान हमें निकालना है, तो देखो बाबू आप क्या करना, एक्स कर देना बराबर में रूट थ्री वाई प्लस का पक्षांतर करेंगे तो माइनस के रूट अंडर थ्री वाई हो जाएगा। अब यहाँ पे एक्स है ना, तो एक्स ले लिया, ये तो गुना में है तो बट्टा में आ जाएगा, ये पक्षांतर करेंगे तो ये आ गया हमारे पास x की वैल्यू। इसको मान लेते हैं प्यारे बच्चों समीकरण क्या मान ले, तो समीकरण हम इसको तीन मान लेते हैं, क्या कोई दिक्कत नहीं। आगे पुनः चलो हम देख लेते दोबारा, इसमें इसमें पुनः नहीं लगाएं, क्यों, क्योंकि ये दूसरा समीकरण है ना। चल भाई तू हट हट ना, हाँ बहुत अच्छा। आगे देखते हैं, अब यहाँ से अब देख लेते हैं इस समीकरण का, तो हमारे पास क्या दिया गया बाबू, थ्री एक्स है माइनस के रूट अंडर अठारह वाई है और बराबर में जीरो। ये तो समीकरण दूसरा ही है, आपको पता है, और ये समीकरण पहला ही है। इसको सॉल्व करते हैं, इसमें भी x का मान निकाल लेते हैं। x का मान निकालेंगे तो माइनस के पक्षांतर करेंगे तो प्यारे बच्चों प्लस का हो जाएगा आठ वाई, है ना, और ये गुना में था ना, पक्षांतर करेंगे तो बट्टा में जाएगा। ये हमारे पास आ गया। इसको मान लेते हैं समीकरण हमारे पास चार मान लेते हैं, तो चलो हम चार मान लिए। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख लेना ध्यान से, हम क्या करते हैं कि समीकरण चार का मान तीन में रख देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे समीकरण चार है ना का मान जो है बाबू, मान समीकरण किस में रख दे, तो समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर, ओके, रखने पर। चलो तो हम तीन में रख दे, कोई दिक्कत नहीं। तीन हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, तीन हमारे पास ये है, तो आइए लिख देते हैं। हम क्या लिखेंगे बाबू, x बराबर, अच्छा इसको मिटाओ पहले, x बराबर मिटाओ, क्या मिटाएंगे देखो यहाँ पे करना क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख लो हमने क्या किया, चार का मान तीन में रख रहे हैं, तो तीन हमारे पास ये है ना, तो x के जगह पे ये जो वैल्यू दिया गया इसको मान पुट करेंगे, तो x के जगह पे आओ पुट कर देते हैं रूट अंडर अठारह वाई और बट्टे में रूट अंडर तीन, ओके। और ये x के जगह पे ये रख दिया, ये जो बचा उसको लिख देते हैं माइनस के रूट अंडर थ्री वाई और बट्टे में रूट अंडर दो। यहाँ से क्या करेंगे प्यारे बच्चों, आर पार गुना कर लेंगे, रूट अंडर दो से इसमें गुना करेंगे तो आठ दूना सोलह, रूट अंडर सोलह वाई हो जाएगा और बराबर में इधर क्या होगा, तीन तिहाई नौ यानी माइनस के रूट अंडर नाइन वाई हो जाएगा, है ना। हम यहाँ से क्या करेंगे, ये हो जाएगा चार वाई हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, निकल जाएगा इसका रूट बाहर, इधर हो जाएगा माइनस के तीन वाई, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम क्या करते, चार वाई इधर है, अब प्यारे बच्चों क्या कर लो आप, चार वाई है ना, माइनस इधर आ गया तो प्लस का तीन वाई, तो इधर बचा गया में जीरो, है ना, चार वाई तीन वाई सात वाई बराबर जीरो, तो हम इसलिए कह सकते हैं कि वाई बराबर क्या होगा बाबू, जीरो बटे में सात, यानी जीरो आंसर। वाई की वैल्यू जीरो जीरो आ गई ना, जीरो से दुनिया में किसी दुनिया की किसी भी संख्या से भाग दोगे तो उसका रिजल्ट जीरो ही आएगा, ठीक है। इस बात को आपने जान लिया। अब हम y का मान समीकरण किसी में भी रख सकते हैं, तो y का मान जो है ना प्यारे बच्चों, मान समीकरण किस में रख दें, तो समीकरण हम रख देते हैं, चलो आ, तीन में रख देते हैं, तीन में तीन में रखने पर मैं, अरे रे भाई तीन में है ना, आना यार, तीन में रखने पर, रखने पर, ओके। अब यहाँ पे देखो y का मान जीरो है, तीन हमारे पास ये है, तो x बराबर माइनस के रूट अंडर तीन गुने में y के जगह पे जीरो रख दो और बट्टे में हमारे पास रूट अंडर दो है तो रूट अंडर दो कर दो। तो x की वैल्यू देखो माइनस रूट अंडर तीन है, जीरो में गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा, है ना, और ये रूट अंडर दो, x की वैल्यू देखो जीरो में दुनिया की किसी भी संख्या से भाग देते हैं तो जीरो ही रिजल्ट आता है, तो ये हमारे पास जीरो आंसर आ गया, ठीक है। एक ये आंसर आ गया प्यारे बच्चों, है ना, और एक ये आंसर आ गया। आगे बढ़ते हैं, आइए इस प्रश्न का ये लास्ट सवाल है, इसको हम सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे ध्यान से देखना। ये समीकरण एक, ये समीकरण दो, है ना, यहाँ लिखते हैं हल, कोई दिक्कत नहीं, हल हमने लिख लिया। अब क्या करेंगे, ये तीन एक्स बट्टे में दो है ना, लिखेंगे तीन एक्स और बटा में दो है, माइनस में पाँच वाई बटा में तीन है, तो लिखते हैं पाँच वाई और बटा में तीन बराबर में माइनस के दो। इसको हम पहले हल कर लेते हैं। कैसे हल करेंगे, दो और तीन का एलसीएम लेंगे तो तीन दूना छः हो जाएगा, हमने कर दिया। दो तिहाई छः तो तीन तिहाई नौ, नौ एक्स होगा माइनस ये सब आता होगा, तीन दूना छः तो पाँच दूना दस वाई हो जाएगा, और बराबर में <clears throat> हमारे पास क्या होगा माइनस के दो, आर पार गुना कर लो, कोई दिक्कत नहीं, कर लेते हैं सर जी यहाँ से, तो ये हो जाएगा नौ एक्स माइनस के दस वाई, क्योंकि हम एक से इसमें गुना करेंगे तो उतना ही हुआ, छः से दो में गुना करेंगे माइनस के बारह। यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक्स की वैल्यू ज्ञात कर लेते हैं, तो एक्स की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, यहाँ पे लिखेंगे नौ एक्स बराबर में माइनस के बारह, है ना, और ये माइनस के दस है वाई है तो पक्षांतर करेंगे तो प्लस का दस वाई हो जाएगा।
इसलिए हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों, क्या कह सकते हैं, कह सकते हैं कि x बराबर जो होगा माइनस के बारह प्लस के दस वाई और बटा में हो जाएगा नौ गुना में है तो ये आ जाएगा बटा में, है ना। तो इसको हम मान लेते हैं प्यारे बच्चों क्या समीकरण, प्यारे बच्चों क्या मान ले, तो समीकरण हम इसको तीन मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं, आगे अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये हमारे पास क्या दिया गया है, है ना, चलो कोई दिक्कत नहीं है। क्या है हमारे पास दूसरा, दूसरा हमारे पास है कि x बटा में तीन और प्लस में y बटा में दो बराबर में दिया गया है तेरह बटा में छः। चलो तीन दो का एलसीएम ले लो बाबू, तीन दो का एलसीएम लेंगे ना तो छः ही होगा। चलो तीन दूना छः तो ये हो जाएगा दो एक्स प्लस में दो तिहाई छः तो ये हो जाएगा तीन वाई और बराबर में तेरह बटा में छः, छः से छः कैंसिल, है ना। तो हम कह सकते हैं कि दो एक्स प्लस के तीन वाई बराबर में तेरह, ये आ गया। तो हम कहते हैं यहाँ पे क्या प्यारे बच्चों, देख लो x बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से x बराबर डायरेक्ट निकाल रहे हैं, ये तेरह है ना, प्लस का तीन वाई पक्षांतर करेंगे तो माइनस का तीन वाई और दो गुना में है तो ये आ जाएगा बट्टे में। तो इसको मान लेते हैं समीकरण चार, क्या मान लेते हैं बाबू, समीकरण चार मान लेते हैं। अब क्या करेंगे, तीन का मान चार में रख दो या चार का मान तीन में रख दो, कोई दिक्कत नहीं पर होगा, ठीक है। यहाँ पे तो हम क्या करते हैं, इधर सॉल्व कर लेते हैं। ओके, यहाँ पे देख लो, यहाँ पे लिखते हैं क्या, समीकरण तीन का मान चार में रखने पर, तो यहाँ लिखते हैं समीकरण तीन का मान चार में रखने में, यानी समीकरण चार में रखने पर, रखने पर कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हमारे पास तीन का मान चार में रखना है ना, तो तीन हमारे पास क्या ये है और चार में रखना है, तो x के जगह पे ये मान रख लो पहले, तो माइनस के बारह और प्लस में दस वाई कर दिए हमने और बटा में नौ कर दिए और बराबर में, क्योंकि x के जगह पे ये पूरा मान रख दे, बराबर में ये बचा कितना तेरह माइनस के तीन वाई और बटे में दो, यही ना बचा। अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे। चलो सॉल्व कर लेते हैं। क्या करेंगे, आर पार गुना कर लेंगे, ये दो है, आर पार गुना तेरह नमा या फिर इससे गुना करो, बारह दूना चौबीस, माइनस के हो जाएगा चौबीस और प्लस के दस दूना बीस, बीस वाई हो जाएगा और बराबर में तेरह नमा कितना होता है बाबू, एक सौ सत्रह होता है क्या, हाँ, माइनस में नौ तिहाई सत्ताईस वाई हो जाएगा। अब देख लो हम क्या करते हैं, ये हमारे पास जो हो जाएगा बाबू बीस वाई माइनस इधर आया तो प्लस का सत्ताईस वाई और बराबर में एक सौ सत्रह और ये माइनस का चौबीस है, पक्षांतर करेंगे तो प्लस का चौबीस होगा, तो हम कह सकते हैं बीस वाई सत्ताईस वाई, तो कितना होगा बाबू सैंतालीस वाई होगा, सैंतालीस वाई बराबर में एक सौ सत्रह चौबीस, सात चार ग्यारह के एक हासिल एक दो एक तीन एक चार, ये एक हो जाएगा, एक सौ इकतालीस होगा। सैंतालीस तिहाई हम इसको काट सकते हैं आसानी से, सैंतालीस तिहाई एक सौ इकतालीस होता है सुनते हैं, तो y का मान आ जाएगा तीन, ठीक है। अब यही y का मान हम किसी में भी रख दें, y का मान समीकरण चार में रख देंगे तो हमारे पास x का मान आ जाएगा, या फिर इसमें रख दो या इसमें किसी में रख दो, तो हम रख देते हैं, क्या दिक्कत है प्यारे बच्चों। यहाँ से रखते हैं कि y का मान समीकरण चार में, y का मान जो है बाबू समीकरण किस में रख दें, तो समीकरण चार में रखने पर, ओके, रखने पर, तो चार क्या है ये हमारे पास है, तो हम निकाल रहे हैं x, x बराबर क्या लिखेंगे तेरह और माइनस में तीन वाई है, तो y की जगह पे तीन रखे, तीन तिहाई नौ डायरेक्ट कर दो, और बट्टा में हमारे पास कितना है दो, तो दो। हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि x बराबर तेरह में से नौ गया तो नौ और चार तेरह, चार होता है, और बट्टा में दो गुना करो, दो दूनी चार कट गया, तो x की वैल्यू हमारे पास दो आ गई, x की वैल्यू दो आ गई और y का मान तीन आ गया। यही हमारे पास प्यारे बच्चों आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो इस प्रश्न को सॉल्व कर लिए। आइए यही छठा प्रश्न था, सॉल्व किए थे। आइए इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं दूसरा को। आ, बड़ा सिंपल है। यहाँ पे प्रश्न क्या कहता है प्यारे बच्चों, यहाँ पे ध्यान से देखना कि दो एक्स प्लस के तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस को हल कीजिए और इसमें m का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस तीन हो। कहने का मतलब आपको m का मान ज्ञात करना है, तो m का मान ज्ञात करने के लिए आपको y का भी मान पता होना चाहिए और साथ में x का भी मान पता होना चाहिए। तो y और x का मान कहाँ से निकालेंगे, तो इस दो समीकरण से हम निकालेंगे कि ये समीकरण है कि ये समीकरण, इससे हम हम क्या करेंगे बाबू, x और y का मान निकालेंगे। तो बड़ा सिंपल है, आइए निकाल लेते हैं। यहाँ से क्या करेंगे प्यारे बच्चों, लिखेंगे हल, और हमारे पास दो समीकरण देंगे, एक ये दिया गया है दो एक्स प्लस के तीन वाई बराबर में ग्यारह, है ना, ये समीकरण हमारे पास क्या हो जाएगा बाबू, एक हो जाएगा, तो हम एक लिख देते हैं। दूसरा समीकरण हमारे पास क्या ये है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं दो एक्स माइनस के चार वाई और बराबर में माइनस के चौबीस, ये हमारे पास समीकरण क्या है, तो समीकरण दो है, है ना। और हमें मान क्या ज्ञात करना है, इस समीकरण का हमें मान ज्ञात करके बताना है, है ना। क्या है, इस समीकरण का मान हमें, यानी इसमें m का मान ज्ञात करके बताना है। कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ से क्या करते हैं तो सॉल्व कर लेते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ से देख लो, x का मान इसमें ज्ञात कर लो, इसमें भी x का मान ज्ञात कर लो। तो यहाँ पे लिखेंगे दो एक्स और बराबर में ग्यारह प्लस का तीन है माइनस के तीन वाई हो जाएगा, इसलिए x बराबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, ग्यारह माइनस के तीन वाई और बटा में हो जाएगा दो, ठीक है। इसको लिख देंगे हम समीकरण क्या प्यारे बच्चों, तो समीकरण तीन मान लेते हैं, ठीक है। उसी तरीके से इसको सॉल्व करते हैं।
तो दो एक्स बराबर में माइनस के चौबीस और माइनस है इधर आ जाए तो प्लस का चार वाई हो जाएगा, इसलिए हम कह सकते हैं x बराबर माइनस के चौबीस और प्लस में चार वाई और बटा में हो जाएगा, दो गुना में है तो बटा में आ जाएगा। इसको मान लेते हैं समीकरण क्या प्यारे बच्चों, तो समीकरण इसको हम मान लेते हैं ये तीन है तो इसको हम चार मान लेते हैं, हमने मान लिया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, तीन का मान चार में रख देते हैं। तीन का मान क्या करते हैं, चार में रख देते हैं, या चार का मान तीन में रख दो। तो यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा <coughs> कि समीकरण, समीकरण तीन का मान, तीन का मान जो है बाबू समीकरण किस में रख दें, तो चार में रखने पर, क्या लिखेंगे, चार में रखने पर। ओके, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू। तो हम चार में रख रहे हैं, तो चार ये हमारे पास है, तो x के जगह पे इस x का वैल्यू पुट करना है, यानी x के जगह पे ये मान रखना है। तो x के जगह पे पहले ही रख देते हैं ग्यारह माइनस के तीन वाई और बट्टे में दो और बराबर ये वाला माइनस के चौबीस और प्लस के चार वाई और बटे में दो हमने रख दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ये दो से दो तो कैंसिल हो जाएगा, तो हम यहाँ से क्या करते हैं, काट देते हैं जनाब को। चलो भाई तू यहाँ से यहाँ कैंसिल, तो हमारे पास बचा क्या, हमारे पास बचा ग्यारह माइनस के तीन वाई, यही ना बचा, और बराबर में माइनस के चौबीस और प्लस में चार वाई बच गया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अचर वाले को एक साथ अचर वाले को एक साथ करते हैं। तो पहले वाई वाले को एक साथ कर लो, ये है माइनस के तीन वाई और ये प्लस के चार वाई इधर आए तो माइनस के चार वाई और बराबर में ये माइनस के चौबीस है ना, तो माइनस के चौबीस कर देते हैं। अब यहाँ पे देखो प्लस के ग्यारह पक्षांतर करेंगे तो माइनस का ग्यारह हो जाएगा। अब यहाँ से माइनस तीन वाई माइनस के चार वाई कितना हो जाएगा बाबू, तो माइनस के चार तीन सात वाई और बराबर में चौबीस घट रहा है, यानी माइनस चौबीस माइनस ग्यारह समान चिन्ह है तो संख्या जुट जुटेगा और चिन्ह भी छोड़ेगा। चार एक हो जाएगा पाँच, दो एक हो जाएगा तीन, ये आ जाएगा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, काट देंगे ना, कोई दिक्कत नहीं, काट देते हैं। ये माइनस से माइनस कैंसिल, सात पच्चे पैंतीस काट सकते हैं, काट दिए। तो हम कह सकते हैं कि इसका मान किसका, तो y का मान बराबर कितना आ गया, पाँच आ गया। तो y का मान आपने पाँच निकाल लिया <coughs> क्लियर। अब हम क्या करेंगे, y का मान समीकरण किसी में भी रख देंगे तो x का मान निकल जाएगा। तो हम निकालते हैं कि y का मान किस में रख दे, मान समीकरण, समीकरण बाबू किस में रख दे, तो y का मान समीकरण तीन में रख देते हैं। चलो तीन में रखने पर, रखने पर, चलो तीन में रखने पर, तो अब देखो तीन हमारे पास क्या है, ये तीन है ना, तो हम देखते हैं x है तो x और बराबर ग्यारह माइनस के तीन वाई, तो तीन और गुने में y की जगह पे कितना है प्यारे बच्चों, y की जगह पे पाँच है, तो हम पाँच तीन पंद्रह डायरेक्ट कर दें ना, रहने दो, पाँच कर देते हैं, और बट्टे में हमारे पास कितना हो जाएगा, बट्टे में यहाँ दो दिया गया तो दो लिखेंगे। तो हम कह सकते हैं इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा ग्यारह माइनस के पाँच तिहाई पंद्रह और बट्टे में दो, तो ग्यारह में से पंद्रह घटाएंगे तो चार होगा ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे x बराबर कितना होगा, ग्यारह में से पंद्रह घटेगा तो माइनस के चार और बट्टे में दो, यानी काटेंगे तो भाई माइनस का दो आ जाएगा, यानी x की वैल्यू जो आ जाएगी बाबू माइनस के दो आ जाएगी। X की वैल्यू माइनस के दो और y का मान पाँच, y का मान पाँच, x का मान माइनस दो। अब हमें m का मान निकालना है तो हम यहीं पे निकाल दें क्या, चलो कोई दिक्कत नहीं है, यहीं पे निकाल देते हैं। चलो ये कलर ले लेते हैं। देखो बाबू यहाँ पे निकाल रहे हैं, इसको सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, देख लेना ध्यान से। क्या है बाबू यहाँ पे कि y का मान पाँच, x का मान माइनस दो। चलो y का मान, ये y है ना, तो y के जगह पे पाँच लिखेंगे और बराबर हमारे पास m x है तो गुने में x के जगह पे कितना रखेंगे, माइनस के दो, तो माइनस के दो रख दिए और प्लस का तीन है तो प्लस का तीन कर दिए। दिख रहा है कि नहीं? चलो दिख रहा है, काम चल जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया। अब हम क्या करेंगे, गुना करते हैं या फिर कुछ भी कर लो, जैसे कि हमारे पास इधर कर लेते हैं, m माइनस दो में गुना करेंगे तो माइनस के एम टू हो जाएगा, तो इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा एम टू, ठीक है, ऐसे लिख सकते हो या टू एम कह सकते हो, है ना। बराबर में हमारे पास ये प्लस का तीन रहेगा, ये प्लस का पाँच है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का पाँच हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि m बराबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, तीन में से पाँच जाएगा तो माइनस का दो होगा, है ना, और ये दुगुना में है तो बट्टा में आ जाएगा। तो हम यहाँ पे दो से दो काटेंगे तो क्या होगा, m की वैल्यू आ जाएगी माइनस का एक। तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा m की वैल्यू माइनस का एक। कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों। तो दूसरा प्रश्न को आप बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। आइए ये दूसरा ही प्रश्न है, मैंने सोचा था पेज नहीं बचेगा तो ले लेंगे। तीसरा प्रश्न का हम पहला सॉल्व करते हैं। तीसरा प्रश्न क्या कहता है प्यारे बच्चों, जरा ध्यान से देखना। कहता है कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरण युग्म बनाइए और उनके हल प्रतिस्थापन विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। कहने का मतलब ये वर्ड प्रॉब्लम जो है ना, ये शब्द वाले प्रॉब्लम है, इसको सुलझाना है और समीकरण बनाना है, ठीक है। और समीकरण बनाने के बाद एक्स वाई की वैल्यू ज्ञात करनी प्रतिस्थापन विधि से। <clears throat> पहला प्रश्न क्या कहता है, दो संख्याओं का अंतर 26 है और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, उन्हें ज्ञात कीजिए। बड़ा सिंपल है, दो संख्याओं का अंतर, तो दो संख्या हम पहले मान लेंगे, तो यहाँ पे लिखते हैं हल, मैंने लिखा हल। अब क्या करेंगे कि माना, माना पहली संख्या, पहली संख्या क्या माने बाबू, तो पहली संख्या मान लेते हैं, चलो x, एवं दूसरी संख्या मान लेते हैं, एवं दूसरी संख्या क्या मान ले बाबू, तो दूसरी संख्या मान लेते हैं y। हमने मान लिया पहली संख्या x और दूसरी संख्या y। अब चलेंगे प्रश्नानुसार, क्यों? क्योंकि दो संख्याओं का अंतर 26 है, तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्रश्न से, तो लिखेंगे प्रश्न से और शर्त एक के अकॉर्डिंग यहाँ पे लिखते हैं शर्त, क्या लिखेंगे, शर्त एक से। पहला शर्त क्या कहता है कि दो संख्याओं का अंतर 26 है। तो पहली संख्या, दो संख्या यानी x माइनस वाई, दो संख्या, ये पहली संख्या x और दूसरी संख्या y, तो अंतर मतलब घटाव होता है, यानी x माइनस के y और बराबर कितना हो जाएगा बाबू, 26। तो हमने 26 कर दिया, ये समीकरण हमारे पास क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। ठीक है, समीकरण एक हो गया। अब फिर क्या कहता है, दो संख्याओं का अंतर 26 हो गया। आगे बढ़ते हैं, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है, यानी पहली संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। तो पहली संख्या हमारे पास शर्त दो के अनुसार चल रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं शर्त दो से एक संख्या यानी पहली संख्या, तो पहली संख्या x है और दूसरी संख्या की कितनी गुनी है, तीन गुनी है। तो दूसरी संख्या हमारे पास कितना है बाबू, एक संख्या यानी दूसरी संख्या की तीन गुनी, दूसरी संख्या y है, तो दूसरी संख्या की तीन गुनी है तो तीन से मल्टीप्लाई कर दो, ये तीन y हो जाएगा। तो x की वैल्यू हमारे पास तीन वाई हो गया। तो इसको हम मान सकते हैं कि समीकरण हमारे पास क्या हो जाएगा, तो समीकरण दो मान लेते हैं। ठीक है, अब क्या करेंगे, इस x का मान समीकरण एक में रख देंगे तो y का मान निकल जाएगा। ठीक है, तो आइए हम लिखते हैं कि आ, समीकरण समीकरण दो का मान कह सकते हो कि दो का मान जो है ना बाबू, मान समीकरण किस में रख दे, तो समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, तो हम लिख देते हैं रखने पर, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो एक हमारे पास ये दिए गए हैं, अब इसमें हम पुट कर देंगे। आइए, ये y है प्यारे बच्चों, नौ मत समझ लेना, ये y है। ठीक है, तो x के जगह पे तीन वाई रखो, तो हम लिखते हैं तीन वाई और माइनस के y तो y और बराबर में छब्बीस तो छब्बीस, तीन वाई और माइनस के एगो वाई, तो तीन गो वाई में से एक वाई घटेगा तो दो गो वाई बचेगा ना बाबू, बराबर में छब्बीस। काटो इसको, अगर हम काटेंगे तो क्या होगा बाबू, तेरह दूना छब्बीस काट सकते हो, तेरह दूना छब्बीस है ना। तो y की वैल्यू आ गई प्यारे बच्चों तेरह, यानी y हमारे पास कौन सी संख्या है, दूसरी संख्या, यानी दूसरी संख्या y यानी बोले तो तेरह आ गई। आइए पहली संख्या ज्ञात करते हैं, तो y का मान समीकरण दो में रख देते हैं तो आ जाएगा तेरह तीन उनचालीस आ जाएगा, है ना। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि y का मान जो है बाबू समीकरण किस में रख दे, तो समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, रखने पर, है ना। तो अब यहाँ पे देखो दो, दो हमारे पास क्या है, दो हमारे पास है कि x है ना, तो x बराबर हमारे पास तीन वाई है, तो तीन और y के जगह पे गुना करो, y के जगह पे तेरह रखेंगे तो हम लिख देते हैं तेरह, तो x बराबर तेरह तिहाई उनचालीस। तो ये हमारे पास क्या हुआ, आंसर आ गया, x का मान तेरह और y का मान, सॉरी x का मान उनचालीस और y का मान तेरह, ये आंसर हो गया। प्यास लग गया, बोतल ए देखो यार इतना कम पानी इसी में आप पीते हैं, पूरा ये उठा लेते हैं।
पूरा भीगी हो गया है, ग्लास नहीं था इधर, रखबो नहीं करता है। चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न को देखते हैं। <clears throat> दूसरा प्रश्न क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा कि दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। ठीक है, 18 अधिक है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। बड़ा सिंपल है, दो संपूरक कोण, बाबू दो कोणों का योग अगर 90 डिग्री होता है तो उसे हम पूरक कोण कहते हैं, और दो कोणों का योग अगर 180 डिग्री होता है तो उसे संपूरक कोण कहते हैं। इस बात को ध्यान रखना। तो कहता है दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है तो उन्हें ज्ञात कीजिए। तो आइए यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले हल। तो हमने लिखा हल, हम क्या करेंगे, पहले बड़ा कोण और छोटा कोण दोनों मान लेंगे। तो यहाँ लिखते हैं बाबू कि माना बड़ा कोण, ठीक है, तो हम लिखते हैं बड़ा कोण, तो यहाँ पे लिख देते हैं माना बड़ा कोण। क्या लिखेंगे बाबू, माना बड़ा कोण बराबर हम लिख देते हैं एक्स एवं एवं छोटा कोण, छोटा कोण बराबर, छोटा कोण बराबर हम मान लेते हैं वाई। हमने मान लिया x और y, हमने मान लिया x और y की वैल्यू हमें याद करनी है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो देखो बाबू दो संपूरक कोण में तो आपको पता है कि अगर दो कोणों का योग अगर 180 डिग्री होता है तो उसे हम क्या कहते हैं, संपूरक कोण। तो कंडीशन कहता है संपूरक कोण, तो हम क्या करेंगे x और y यानी बड़ा कोण और छोटा कोण दोनों कोण को जोड़ देंगे और बराबर में 180 डिग्री रख देंगे तो ये संपूरक कोण को दर्शा देगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्रश्नानुसार या प्रश्न से, प्रश्न से चल रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्या है, x प्लस में y, दो कोणों का योग कितना 180 डिग्री होता है, तो हम क्या कहते हैं बाबू संपूरक कोण है। तो इसको मान लेंगे हम समीकरण एक, क्या मान लेंगे, समीकरण एक। ठीक है, आगे देखते हैं, शर्त एक के अनुसार था ये, शर्त एक से, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। शर्त दो से चलते हैं, शर्त दो से, शर्त दो क्या कहता है कि दो संपूरक कोण में बड़ा कोण छोटे कोण से अठारह डिग्री। देखो बड़ा कोण, बड़ा कोण हमारे पास क्या है बाबू, x है, तो x लिखो बराबर छोटा कोण से अठारह डिग्री, तो छोटा कोण y है तो y लिखो। अब बाबू ये बड़ा कोण है, ये छोटा कोण है, तो 18 किस में जोड़ना होगा, तो प्यारे बच्चों याद रखना जो छोटा होता है उसी में हम जोड़ते हैं, क्योंकि दोनों को बराबर करना होता है। तो ये बड़ा है ये छोटा है, तो छोटे में 18 हम जोड़ेंगे, तो हम यहाँ पे 18 जोड़ देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो वह x की वैल्यू हमारे पास 18, इसको मान लेंगे समीकरण क्या, तो समीकरण दो मान लेते हैं। ठीक है, अब x का मान समीकरण एक में रख दो, तो हम रख देते हैं, इसमें क्या दिक्कत है भाई, आ जाओ रखते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं x का मान समीकरण किसमें रख दे प्यारे बच्चों, तो समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, ठीक है, तो हम लिखते हैं रखने पर, ओके। अब x का मान, x का मान समीकरण एक में रखना है ना, तो एक हमारे पास ये है x प्लस के क्या है 180 है ना, तो x के जगह पे हम क्या करेंगे बाबू, y प्लस के 18 रखेंगे, तो x के जगह पे लिख देते y प्लस में 18, ओके। अब प्लस में y है तो हम लिखेंगे प्लस में y और बराबर में 180 कर दिए। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ से देख लो कि एक y एक y दो गो y और बराबर में 180 में से घटेगा, क्योंकि प्लस का है, इधर आया तो माइनस का 18, तो दो गो y बराबर हो जाएगा कितना 18, अरे रे रे 180, 180 में से 18 घटाएंगे तो कितना होगा, तो यहाँ से हम घटा देंगे बाबू, तो ये हो गया 170, 8 घटेगा तो एक सौ बासठ, क्या करेक्ट सही है ना, हाँ एक सौ बासठ होगा। अब क्या करेंगे, इसको काटेंगे, काटो दो से, तो आठ दूना सोलह, दो एकम दो, इक्यासी दूना, तो y की वैल्यू हमारे पास आ गई बाबू इक्यासी है ना, तो हम कह सकते हैं बाबू इक्यासी, कहने का मतलब y माने थे छोटा कौन, छोटा कौन आ गया इक्यासी। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, y का मान, y का मान जो है ना किस में रख दें, समीकरण रख देते हैं किसमें, तो समीकरण एक दो किसी में भी रख सकते हो, चलो हम दो में ही रख देते हैं, दो में किसी में भी रख सकते हो, दो में रखने पर, रखने पर, चलो हम रखने पर लिख देते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, x है, ओके, और उसके बाद प्लस के y है, तो हम y का मान रखने हैं तो प्लस के y के जगह पे हम इक्यासी रख लेते हैं और बराबर में 180 है तो 180 कर देते हैं। अब प्यारे बच्चों याद रखना क्या होगा हमारे पास, x बराबर जो हो जाएगा ना 180 में से इक्यासी घटेगा, तो यहाँ पे लिखते हैं 180 प्लस से पक्षांतर करेंगे तो माइनस का इक्यासी, तो x की वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगा, x की वैल्यू देखो 180 में से इक्यासी घटाएंगे तो कितना होगा भाई, निन्यानवे होगा, तो हम यहाँ पे निन्यानवे लिख देते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास आंसर आ गया, कहने का मतलब बड़ा को निन्यानवे और छोटा को इक्यासी, ये हमारे पास करेक्ट आंसर आया, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों, आपने इस प्रश्न को है ना बेहतरीन तरीके से समझ लिया। अब बच्चों अगला प्रश्न ले लेते हैं। तीसरा प्रश्न क्या कहता है, यहाँ पे देख लो, एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छह गेंद रुपये अड़तीस सौ में खरीदी, ये पहला कंडीशन हो गया। बाद में उसने तीन बल्ले तथा पांच गेंद सत्रह सौ पचास रुपये में खरीदी, ये दूसरा कंडीशन हो गया। प्रत्येक बल्ले तथा प्रत्येक गेंद का मूल्य ज्ञात करना है, यानी पर एक बल्ला का एक गेंद का कीमत आपको ज्ञात करना है। तो हम उसको मान लेंगे, माना एक बल्ले की कीमत और माना एक बल्ले की आ, एक गेंद की कीमत, दोनों को मान लेंगे। तो यहाँ पे हल अंत में देखना क्या दिया गया है, हमें बल्ला और गेंद की मूल्य ज्ञात करनी है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि हल में आ, माना माना एक एक बल्ले की मूल्य या बल्ला की मूल्य, एक बल्ला का मूल्य बराबर, मूल्य मूल्य क्या मान ले, तो एक बल्ले का मूल्य हम x मान लेते हैं, x रुपया कह सकते हो, एवं एवं एक गेंद का मूल्य, गेंद का मूल्य क्या मान ले, तो हम y रुपया मान लेते हैं। कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत हमने मान लिया। अब यहां पे देखोगे प्रश्न से चलेंगे, क्या करेंगे बाबू, प्रश्न से चलेंगे, लिखते हैं प्रश्न से। तो प्रश्न से क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, यहां पे देख लेना गौर से। यहां कहता है कि एक क्रिकेट टीम के कोच ने सात बल्ले तथा छह गेंद इतना में खरीदा, यानी यहां से शर्त एक है, तो यहां पे हम लिखते हैं शर्त एक से, शर्त एक से हम चल रहे हैं प्यारे बच्चों। तो यहां याद रखना कि क्रिकेट टीम के एक कोच ने सात बल्ले, सात बल्ले, तो प्यारे बच्चों याद रखना कि अगर एक बल्ले का मूल्य एक्स रुपया है तो सात बल्ले का कितना होगा बाबू, तो सात एक्स हो जाएगा, है ना। तथा छह गेंद, तो एक गेंद का मूल्य वाई रुपया है तो छह गेंद का कितना होगा, छह वाई हो जाएगा, छह वाई हो जाएगा। दोनों मिलाकर के कितना में खरीदता है, पर मिलाने का तो जोड़ना, दोनों मिलाकर के अड़तीस सौ में खरीदता है तो अड़तीस सौ रुपया रहेगा, ठीक है। ये मैंने कर दिया, ये समीकरण एक हो जाएंगे। तो ऐसा करो इसको हम तोड़ देते हैं और तोड़ने के बाद जो आएगा वही मान लेंगे समीकरण एक। इसमें x का वैल्यू निकाल लेते हैं डायरेक्ट, तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्या, सेवन एक्स बराबर में अड़तीस जीरो जीरो प्लस है पक्षांतर के माइनस के छः वाई हो जाएगा, माइनस करो भाई चलना, हाँ। इसीलिए हम कह सकते हैं कि x बराबर जो हो जाएगा अड़तीस हजार, अड़तीस हज़ार की अड़तीस सौ है, अड़तीस सौ है, माइनस के छः वाई, सात गुना में है तो बट्टा में रख दो। ये मैंने कर दिया, इसको मान लेते हैं समीकरण एक। क्या मान ले, समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों कि दूसरा शर्त में चलते हैं, शर्त दो से, शर्त दो के अकॉर्डिंग। शर्त दो क्या कहता है प्यारे बच्चों, यहां से स्टार्ट होगा। बाद में उसने <coughs> तीन बल्ले तथा पांच गेंद, तीन बल्ला है तो एक बल्ला का मूल्य एक्स रुपया तो तीन बल्ला का तीन एक्स हो जाएगा, तीन एक्स और प्लस में फिर बाद में पांच गेंद, तो एक गेंद का वाई है तो पांच गेंद का पांच वाई, टोटल कितना में किनता है प्यारे बच्चों, तो टोटल कितना है सत्रह सौ पचास में, तो हम लिखेंगे सत्रह सौ पचास। कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत प्यारे प्यारे बच्चों। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, x का मान हम डायरेक्ट निकाल ले, तो हम निकाल लेते, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ इसलिए x बराबर, इसलिए x बराबर डायरेक्ट लिख रहे हैं, ठीक है, सत्रह सौ पचास प्लस है तो माइनस का पाँच वाई और बटे में क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, गुना में है तो ये बट्टा में आ जाएगा। तो इसको मान लेंगे समीकरण हमारे पास दो, समीकरण दो मान लेते हैं, ठीक है, हमने मान लिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, समीकरण एक का मान समीकरण दो में रख देंगे तो हमारे पास आ जाएगा। तो आइए समीकरण एक का मान दो में रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेना कि समीकरण, समीकरण एक का मान जो है प्यारे बच्चों, मान समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, ठीक है, रखने पर हमने लिख दिया। समीकरण एक का मान दो में रख रहे हैं तो एक हमारे पास ये और दो ये है, कोई दिक्कत नहीं। x के जगह पे ये वैल्यू आपको पुट कर देना है, जो x की वैल्यू है। क्या दिया गया है बाबू, तो हम लिख देते हैं यहाँ पे अड़तीस अड़तीस सौ है और माइनस के छः वाई है और बट्टा में क्या है प्यारे बच्चों, सात है, तो हम सात लिख दिए, है ना। यानी इस x के जगह पे ये पुट कर दिए और ये बराबर में है वहाँ पे रख दो, बराबर बराबर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, सत्रह सौ पचास है ना, माइनस के पाँच वाई और बटे में क्या हो जाएगा, तीन है तो तीन कर देते हैं। ये मैंने कर दिया। अब हम क्या करेंगे, आर पार गुना करेंगे यानी तिरछी गुना कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, हम गुना करते हैं, इससे इसमें गुना, इससे इसमें गुना। चलो इससे इसमें गुना कर ले, सात से इसमें गुना कर लेते तो कितना होगा, सात से जीरो में गुना करेंगे तो सबसे पहले हम लिखते हैं जीरो, सात से पाँच में सात पच्चीस पैंतीस के पाँच हासिल हो जाएगा तीन, है ना, और सात सत्ते उनचास, उनचास और तीन कितना होता है बाबू, बावन, बावन के दो हासिल पाँच, सात एक सात, सात पाँच बारह, इतना होगा ना, बारह हज़ार दो सौ पचास, ठीक है, माइनस के सात पचे पैंतीस वाई हो जाएगा बराबर में, इससे इसमें गुना करो, तीन से इसमें गुना करोगे तो डबल जीरो है तो वो डबल जीरो छोड़िए दो, अब तीन से अड़तीस में गुना, आठ तीन चौबीस के चार हासिल दो, तीन तीन नौ, नौ दो कितना होगा ग्यारह, है ना, ग्यारह हज़ार चार सौ, और बराबर में, बराबर में इधर क्या होगा, सॉरी बराबर नहीं, आगे गुना भी करना, माइनस छतरी अट्ठारह वाई हो जाएंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चे, याद रखना, माइनस के ये जो माइनस के पैंतीस वाई है, ये माइनस का अठारह इधर आया तो प्लस के अठारह वाई हो जाएगा और बराबर में ग्यारह चार सौ है ना, और उसके बाद प्लस का इधर आया तो माइनस का बारह दो पाँच जीरो हो जाएगा, ठीक है। पैंतीस में से अठारह वाई अगर हम जोड़ेंगे, यानी यूँ कह लो कि पैंतीस वाई घट रहा है अठारह वाई में से, सत्रह वाई बचेगा, हाँ आठ सात पंद्रह, हाँ सत्रह वाई बचेगा, वो भी माइनस का, तो हम लिख सकते हैं माइनस के सत्रह वाई, सत्रह वाई ये एक है, ठीक है, सत्रह वाई, ओके, और बराबर में क्या होगा, इसमें से घटाना, बारह हज़ार दो सौ पचास में से ग्यारह ग्यारह चार सौ घटाना, तो कैसे घटाएंगे देख लेते हैं, कैसे घटाएंगे बाबू, जीरो में से अगर जीरो घटाएंगे तो जीरो, पाँच में से जीरो घटाएंगे तो पाँच हो जाएगा ना, ठीक है कि नहीं, हाँ ठीक है। ये बारह में से चार जाएगा तो आठ चार बारह, बाकी एक में से जीरो जीरो, हाँ आठ सौ पचास आ जाएगा, ठीक है, वो भी हो जाएगा माइनस का, है ना। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, काटेंगे, चलो काट फाट देते हैं, इसमें क्या दिक्कत है, ये माइनस से माइनस कैंसिल, अब काटो सत्रह पच्चीस पचासी, यानी पचास से कटेगा सत्रह से, तो y की वैल्यू पचास आ जाएगी। अब प्यारे बच्चों, हम आप लोग x की वैल्यू निकाल करके हमें बताना, y की वैल्यू पचास आ गई तो y का मान अगर जब पचास आ गया तो y का मान किसी समीकरण में रख दोगे तो x का मान निकल करके आ जाएगा। इसका आंसर आप लोग कमेंट करना, ठीक है। आप लोग समझ गए, होशियार तो ही है। तीसरा तो हमने सॉल्व कर दिया, आ, चौथा सॉल्व करते हैं प्यारे बच्चों। देख लो बहुत सारे बच्चे जो होते हैं ना क्वेश्चन को नहीं समझ पाते हैं, ध्यान से देखना। चौथा क्या कहता है, हम दिख रहे हैं कि नहीं? चलो कोई बात नहीं। एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े, बाबू एक टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े, नियत भाड़े का कहने का मतलब है कि फिक्स भाड़ा। जैसे किसी टेम्पू पे चढ़े, चढ़ने के बाद उसका नियत भाड़ा रख दिया पाँच रुपया की, चढ़े या पाँच रुपया लग गया। अब उसके बाद जय किलोमीटर जाएगा उस किलोमीटर का अलग आपसे भाड़ा लिया जाएगा, तो वो किलोमीटर का भाड़ा हो गया और ये नियत भाड़ा हो गया। नियत भाड़ा मतलब जैसे हाँ फिक्स है, बस पर चढ़ा हाँ लग जाएगा इतना रुपया, ठीक है। अब इसके बाद जब जाएगा जय किलोमीटर उस हिसाब से हम आपको जोड़ करके लेंगे बाबू, ठीक है। तो चढ़ा और फिक्स भाड़ा रखा वो नियत भाड़ा हो गया, और उसके बाद किलोमीटर पर जय किलोमीटर गया वैसे रुपया जोड़ रहा है तो वो अतिरिक्त किलोमीटर का भाड़ा हो गया, ठीक है। तो एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़ा यानी फिक्स भाड़ा है कि हाँ चढ़ेगा बस लग जाएगा इतना रुपया, ठीक है। तो नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। अगर 10 किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा 105 रुपया, कहने के देखो ये पहला कंडीशन हो गया, 10 किलोमीटर कहने का मतलब टेम्पू पे चढ़ा और फिक्स भाड़ा जो रखा हुआ यानी नियत भाड़ा वो रहेगा और साथ में ये 10 किलोमीटर जाएगा उसका भाड़ा जोड़ करके टोटल का भाड़ा 105 रुपया रहा, ये हुआ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, आगे बढ़ते, तथा 15 किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा रुपया 155 है, नियत भाड़ा क्या है, नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है, एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना पड़ेगा। बड़ा सिंपल है प्यारे बच्चों, हम कैसे करेंगे देखिए ध्यान से। क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे हल। आपको मानना पड़ेगा, क्या मानना पड़ेगा, क्योंकि हमें नियत भाड़ा और किलोमीटर का भाड़ा दोनों मानना है, अतिरिक्त किलोमीटर का, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं माना, माना नियत भाड़ा, नियत भाड़ा, ठीक है। तो हमने मान लिया कि माना नियत भाड़ा कितना एक्स रुपया है, कि एक्स रुपया आपका चार्ज रखा गया है। उसके बाद अतिरिक्त किलोमीटर जितना जगह उसका अलग चार्ज, तो उसका मान लेते हैं अतिरिक्त किलोमीटर का भाड़ा, अतिरिक्त किलोमीटर या हाँ के एम रख दो, किलोमीटर का भाड़ा कितना है बाबू, तो मान लेते हैं वाई रुपया, हमने मान लिया। अब देखो पहला कंडीशन से शर्त एक से चलेंगे, क्या लिखेंगे, शर्त एक से चलेंगे। शर्त एक क्या कहता है, तो शर्त एक यहां तक है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो प्यारे बच्चों नियत भाड़ा तो फिक्स है, एक्स है तो हम एक्स रख दिए। उसके बाद अतिरिक्त यानी एक किलोमीटर का भाड़ा हमने मान लिया कि प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर का भाड़ा, या ऐसे मान लो तो आपको समझने में आसान होगा, एक किलोमीटर का भाड़ा यानी ए, आ, प्रत्येक किलोमीटर का भाड़ा कह सकते हो, यहाँ पे लिख देते हैं प्रत्येक, प्रत्येक किलोमीटर का भाड़ा, ठीक है, वाई रुपया प्रत्येक कह लो या एक किलोमीटर का भाड़ा कह लो, ठीक है। तो हमने पहला जो नियत भाड़ा एक्स मान लिया, साथ में प्रत्येक किलोमीटर का भाड़ा वाई रुपया है। तो आपको पता है कि जब प्रत्येक मतलब एक एक किलोमीटर का भाड़ा वाई रुपया है तो शर्त एक में कहता दस किलोमीटर जा रहा है, तो एक किलोमीटर का भाड़ा वाई रुपया तो दस किलोमीटर का कितना होगा, दस वाई होगा कि नहीं होगा, दस वाई। और इन सबको मिला करके कितना रुपया लेता है वो, एक सौ पाँच रुपया लेता है। तो एक सौ पाँच रख दिए, ये समीकरण एक हो जाएगा। क्या हो जाएगा, समीकरण एक हो जाएगा। तो इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो आइए हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, कैसे सॉल्व करेंगे, एक्स, उसके बाद क्या करेंगे प्यारे बच्चों, प्लस है ना, तो हम करते हैं उधर जाने देते हैं, बराबर में क्या 105 कर देते हैं, आप प्लस का इधर माइनस के दस वाई हो जाएगा। इसको मान लेते हैं समीकरण एक मान लेते हैं, हमने मान लिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब शर्त टू से चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं, शर्त टू ले लो भाई, यहाँ पे लिखते हैं, अरे भाई हाँ शर्त टू, यहाँ पे लिखते हैं शर्त टू से। तो शर्त टू यहाँ से स्टार्ट होता था, पंद्रह किलोमीटर से स्टार्ट है, तो नियत भाड़ा तो दोनों में रहेगा कि चढ़ा उसका भाड़ा इतना रख दिया वो फिक्स है, तो हमने नियत भाड़ा यानी फिक्स प्राइस तो सब में रखेगा, तो फिक्स प्राइस एक्स है, तो हम यहाँ एक्स रख देंगे प्लस में। जब एक किलोमीटर का भाड़ा वाई रुपया है तो अगला कंडीशन में पंद्रह किलोमीटर जा रहा है, तो पंद्रह किलोमीटर भाड़ा कितना होगा, पंद्रह वाई हो जाएगा, पंद्रह वाई आ यानी नियत भाड़ा और अतिरिक्त किलोमीटर भाड़ा दोनों मिलाकर के कितना रुपया लगता है इसको बाबू, एक सौ पचपन रुपया लगता है, तो हम लिखेंगे एक सौ पचपन, ठीक है। अब ये समीकरण दो हो गया, इसको और सॉल्व कर लेते हैं, उसको इसको दो बना देंगे, क्या दिक्कत है। तो हम x बराबर लिख सकते हैं क्या कि एक सौ पचपन प्लस का है माइनस के पंद्रह वाई हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे पास समीकरण क्या प्यारे बच्चों, तो समीकरण आ, क्या है दो मान लीजिए इसको, उसको एक मानो, इसको दो मान लो, तो हम इसको दो मान लेते हैं और इसको एक मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं प्यारे बच्चों, एक मान लेते हैं, बउआ तू हट जा, है ना, तो इसको एक मान लेते हैं। लो भैया समीकरण एक, अब ये हो गया। अब क्या करेंगे, एक्स और वाई का मान निकाल लेंगे, बड़ा सिंपल है। <clears throat> देख लो, तो हम समीकरण एक का मान समीकरण दो में रख देते हैं। यहाँ पे लिखेंगे क्या कि समीकरण एक का मान जो है ना प्यारे बच्चों, मान समीकरण किस में रख दे, समीकरण दो में रख देते हैं। दो में रखने पर, रखने पर, ओके। तो समीकरण एक का मान दो, तो एक हमारे पास ये दो में रख रहे हैं, तो दो हमारे पास क्या एक्स बराबर एक सौ पचपन माइनस पंद्रह वाई, तो कोई दिक्कत नहीं बाबू, एक्स के जगह पे पहले ये रख लेंगे एक सौ पाँच माइनस दस वाई, तो एक सौ पाँच माइनस के दस वाई रख दिए और बराबर में ये हमारे पास आ गया क्या एक सौ पचपन है ना, और माइनस के पंद्रह वाई हमने रख दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ से देख लो, हम क्या करेंगे, वाई वाले को एक साथ, विदाउट वाई वाले को एक साथ कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं, बड़ा सिंपल है। हम यहाँ से क्या करते हैं प्यारे बच्चों, माइनस के दस वाई और माइनस के पंद्रह वाई पक्षांतर करेंगे तो प्लस का पंद्रह वाई हो जाएगा और बराबर में अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, एक सौ पाँच, एक सौ पचपन है तो एक सौ पचपन रहने देते हैं, अब प्लस के एक सौ पाँच है, माइनस का ही हो जाएगा एक सौ पाँच, हमने कर दिया।
अब क्या करेंगे बाबू, ए दस वाई पंद्रह वाई है, तो ये मतलब दस वाई घटाएंगे, दस गो वाई घटेगा पंद्रह वाई में से, तब पाँच गो वाई बचेगा, और बराबर में एक सौ पाँच में से एक, एक सौ पचपन में से एक सौ पाँच घटेगा तो पचास बचेगा ना। वाई की वैल्यू दस पच्चीस पचास, काट दो इसको, काट दिए तो वाई का मान आ गया बाबू दस, है ना। कहने का मतलब वाई क्या है हमारे पास बाबू, अतिरिक्त भाड़ा माने है ना वाई। कहने का मतलब जय किलोमीटर चलता है, एक किलोमीटर पे है उसका दस रुपया चार्ज, तो जय किलोमीटर चलेगा उतना से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। आगे देखेंगे सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। Y बराबर दस हो गया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब क्या करेंगे, y का मान समीकरण दो या एक किसी में रख देंगे तो x का मान निकल जाएगा। तो हम यहाँ से निकाल लेते हैं, चलो कोई बात नहीं यहीं से निकाल लेते हैं। कहाँ लिख दे भाई, एडजस्ट तो करना पड़ेगा, ये कलम नहीं ये कलम लेते हैं। यहाँ पे लिखते हैं कि y का मान किस में रख दे बाबू, समीकरण किस में, तो समीकरण एक में रख दे, एक में रखने पर, ठीक है। तो एक हमारे पास ये है ना, तो यहीं पे रख देते हैं। x है तो x लिखेंगे बराबर 105 तो 105 लिख देते हैं, माइनस के 10 गुने में y के जगह पे कितना 10 रखेंगे, तो कितना होगा बाबू, x बराबर डायरेक्ट कह सकते हैं 105 माइनस के 10 गुने 10 100 होगा। 105 में से 100 घटाएंगे तो सीधा 5 आ जाएगा, तो 5 आ गया। कहने का मतलब कि नियत भाड़ा 5 आ गया और अतिरिक्त किलोमीटर का भाड़ा 10 आ गया। कहने का मतलब जैसे टेम्पू है या टैक्सी है, टैक्सी पर वो बैठा, बैठते मात्र उसका 5 रुपया चार्ज हो गया है ना, और उसके बाद जय किलोमीटर जाएगा वही किलोमीटर का 10 रुपया ले रहा है। 1 किलोमीटर गया उसके बाद तो 10 रुपया, 2 किलोमीटर गया तो 20 रुपया, 3 किलोमीटर गया तो 30 रुपया, है ना। तो अब ये हमारे पास आ गया। अब फिर कहता है देखिए नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है, ठीक है। तो नियत भाड़ा प्रति किलोमीटर भाड़ा हम बता दिए कि नियत भाड़ा हमने एक्स माना था तो ये नियत भाड़ा 5 आ गया, और प्रति किलोमीटर भाड़ा जो मैंने माना था वाई, तो वाई की वैल्यू हमने निकाला था क्या 10, ये आ गया। अब हम क्या करेंगे बाबू, एक व्यक्ति को 25 किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना पड़ेगा। तो प्यारे बच्चों 25 किलोमीटर यात्रा करना है, देखो यात्रा करना है एक व्यक्ति को कितना यात्रा 25 किलोमीटर, तो 25 किलोमीटर के लिए कितना देना पड़ेगा, के लिए भाड़ा, भाड़ा है ना। तो बड़ा सिंपल है बारू, क्या है कि पहले 25 किलोमीटर है, मान लो यहाँ से हमको 25 किलोमीटर जा रहा है, टेम्पू वाला का कि चढ़वा तो लग जातो नियत भाड़ा, यानी नियत भाड़ा कितना निकला है प्यारे बच्चों, 5 निकला है ना, नियत भाड़ा यानी एक्स बराबर 5, कि यानी बैठवा तो 5 रुपया लग जातो, और जय किलोमीटर जाएगा तय 10 टकी आपको लगेगा, यानी तय 10 रुपया लगेगा। कहता है ना कि जय किलोमीटर जाएगा तय 10 रुपया, तो यहाँ टोटल जा रहा है 25 किलोमीटर। तो प्यारे बच्चों हम कह सकते हैं कि नियत भाड़ा पहले से 5 है, नियत भाड़ा पहले से 5 है, यानी चढ़ा उसको 5 रुपया लग गया। उसके बाद जाता है टोटल कितना, 25 किलोमीटर, 25 किलोमीटर जाता है तो आपको पता है कि 1 किलोमीटर का भाड़ा है 10 रुपया, तो 10 रुपया, ठीक है। आप सब कुछ करो, गुना करके जोड़ दो इसमें, तो 5 आप प्लस में ये हो जाएगा 250, है ना, पाँच दही पचास, ये लो पच्चीस दाई के अढ़ाई सौ, तो ये हो जाएगा दो सौ पचपन, दो सौ पचपन रुपया लग जाएगा पच्चीस किलोमीटर में। कितना? दो सौ पचपन रुपया। ये हमारे पास आंसर आ गया। प्यारे बच्चों आपने इसको समझ लिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। आइए इस प्रश्न को समझ लिया, चौथा तो मैंने बना दिया, पांचवा को सॉल्व करते हैं प्यारे बच्चों। पांचवा क्या कहता है जरा देख लो, है ना। पांचवा हमारे पास कहता है यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में, ये एकदम रापचिक क्वेश्चन है भाई, है ना, तो एकदम देख लो, यदि किसी भिन्न के अंश और हर दोनों में दो जोड़ दिया जाए तो वह नौ बट्टा ग्यारह हो जाती है, ये पहला कंडीशन। उसके बाद यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया जाए तो वह पाँच बट्टा छः हो जाती है, वह भिन्न ज्ञात कीजिए। आपको भिन्न ज्ञात करना है तो हम भिन्न मान लेंगे, तो यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले हल, तो हमने लिखा हल। अब लिखेंगे क्या बाबू, माना भिन्न बराबर, भिन्न बराबर, तो भिन्न क्या मानते हैं बाबू, भिन्न जो होता है ना अंश बटा हर के रूप में होता है, तो भिन्न हम मान लेते हैं x बटा में y मान लेते हैं, यानी ऊपर अंश और नीचे हर हो गया। ऊपर क्या है प्यारे बच्चों, हम लिख देते हैं ऊपर जो है हमारे पास अंश और नीचे हर है, तो यानी इसको आप कह सकते हो कि अंश बटा अंश बटा बाबू हर कह सकते हैं। तो हर हो गया y, अंश हो गया x, मैंने भिन्न मान लिया। अब यहाँ पे कंडीशन से चलते हैं प्यारे बच्चों, हमने मान लिया ना, तो शर्त एक के अनुसार, तो यहाँ लिखते हैं बाबू शर्त एक से। शर्त एक क्या कहता है कि यदि किसी भिन्न के अंश और दोनों में जोड़ दिया जाए, दो जोड़ दिया, अंश में भी दो जोड़ना है, हर में भी दो जोड़ना है, तो अंश यानी x प्लस के दो और हर यानी y प्लस के दो, दोनों में जोड़ दिए तो कितना हो जाता है भिन्न, नौ बट्टा ग्यारह हो जाता है, नौ बट्टा ग्यारह। इससे एक समीकरण हम प्राप्त कर लेते हैं। अभी क्या करेंगे, हेलो हेलो, हाँ, तो अब हम प्राप्त कर लेते हैं। कैसे प्राप्त करेंगे प्यारे बच्चों, ग्यारह एक्स प्लस के दो, अरे ग्यारह दूना बाईस होता है घोंचू, हाँ चलो ये आ गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसे इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो नाइन वाई हो जाएगा और प्लस में नौ दूना अठारह हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, x की मान निकाल लेते हैं, है ना। तो हम x का मान कैसे निकालेंगे प्यारे बच्चों, ये ग्यारह एक्स और बराबर में नौ वाई और प्लस के ये अठारह तो अठारह, बाईस से पक्षांतर करेंगे तो माइनस के बाईस हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों ग्यारह एक्स और बराबर में क्या हो जाएगा, तो ये देखो यहाँ डायरेक्ट x बराबर निकाल लेते हैं, है ना, कोई दिक्कत नहीं, x बराबर निकाल लेते हैं यहाँ से, चल तू मिट जा, यहाँ से x बराबर हम आराम से निकाल सकते हैं, इसमें क्या दिक्कत है, है ना। चलो x बराबर डायरेक्ट निकालते, कैसे निकालेंगे बाबू, ये नौ वाई तो नौ वाई और अठारह में से बाईस घट रहा है तो माइनस के अठारह चार बाईस, ये चार हो जाएगा और बट्टे में ग्यारह गुना में था तो ये बट्टा में आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा। इसको मान लेते हैं समीकरण एक, तो चलो समीकरण एक मान लेते हैं। अब शर्त टू से चले, चलो शर्त दो से, शर्त टू से चलते हैं, क्या दिक्कत है? शर्त टू क्या कहता है बाबू, आगे देखते हैं। यहाँ पे कहते हैं यदि अंश और हर दोनों में तीन जोड़ दिया, अंश और हर दोनों में तीन जोड़ना है, यानी x में भी x प्लस के तीन करना है और उसके बाद y प्लस के तीन करना है, दोनों में तीन जोड़ देते हैं तो कितना हो जाता है प्यारे बच्चों, तो हमारे पास हो जाता है भिन्न पाँच बटा छः, देख सकते हो ये पाँच बटा छः हो जाता है, तो हम लिख दिए पाँच बटा छः। ओके, अब यहाँ से हम क्या करेंगे, हल कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आइए हल करते हैं, कैसे करेंगे प्यारे बच्चों इसको, आर पार गुना कर लो तो छः एक्स और प्लस के छतरी अट्ठारह, यही ना होगा, छः एक्स प्लस में छतरी अठारह बराबर में पाँच पाँच वाई हो जाएगा और प्लस में पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, x का मान निकालेंगे, तो डायरेक्ट निकाल रहे हैं, x बराबर क्या हो जाएगा, ये पाँच वाई और प्लस में पंद्रह तो पंद्रह प्लस के अठारह पक्षांतर करेंगे तो माइनस के अठारह और छः गुना में था तो बट्टा में चला जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि x की वैल्यू आ जाएगी पाँच वाई, है ना, पाँच वाई, अब पंद्रह में से अठारह जाएगा तो माइनस के तीन हो जाएगा ना, अब बट्टे में छः हो जाएगा, ये हमारे पास आ गया। अब ये इसको हम मान लेंगे समीकरण दो, क्या मान लेंगे, समीकरण दो मान लेंगे। अब क्या करेंगे, आर पार गुना कर लेंगे, यानी समीकरण एक एवं समीकरण दो से। तो इस साइड हम क्या करते हैं, काम क्रिया करते हैं, समीकरण समीकरण एक व समीकरण समीकरण जो है ना बाबू, समीकरण दो से, दो से चलो बराबर में कर देते हैं या रख देते हैं मान, है ना। तो नौ वाई माइनस चार बराबर ग्यारह कर देते हैं, यहाँ पे नौ वाई है माइनस के चार और बट्टे में ग्यारह और बराबर में लिख देते इस एक्स का मान, है ना, पाँच वाई माइनस के तीन और बट्टे में छः, तो यहाँ पे लिखते हैं पाँच वाई माइनस के तीन और बट्टे में छः लिख देते ये मैंने लिख दिया। आर पार गुना कर लो, कैसे गुना करेंगे, बड़ा सिंपल है। देखो यहाँ से इससे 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 गुना करना है, तो नौ छः चौवन वाई माइनस के छः चौक चौबीस बराबर में पाँच से ग्यारह में गुना करेंगे पचपन वाई और माइनस में ग्यारह तीन तैंतीस हो जाएगा। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, चौवन वाई है ना, चौवन वाई पचपन है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस के पचपन वाई हो जाएगा, बराबर में माइनस के तैंतीस। अब ये माइनस के चौबीस है, पक्षांतर करेंगे तो प्लस का चौबीस हो जाएगा। अब क्या करेंगे, चौवन वाई में से पचपन वाई घटाएंगे तो माइनस का वाई आएगा और बराबर में प्यारे बच्चों माइनस के तैंतीस प्लस के चौबीस कितना होगा, मतलब तैंतीस घट रहा है चौबीस में, तो आप क्या करें चौबीस को घटा लो, तेरह में से आठ चार नौ चार तेरह नौ होता है। अब ये कितना हो गया, ये तो भाई एक ब, दो बचा, दो में से दो गया तो जीरो, तो कहने का मतलब ये माइनस का नौ बचेगा, है ना। ये से ये कैंसिल, तो y की वैल्यू आ गई बाबू नौ, y की वैल्यू नौ आ गई। अब यही y का मान अगर आप इसमें रख देते हैं समीकरण दो या किस में भी रख देते हैं तो हमारे पास मान आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं कि अगर y का मान, या इसको बैक करो, इसको मिटा दो भाई, नीचे से, नीचे से लिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ से y का मान, y का मान किस में रख दे बाबू, y का मान किसमें रखने पर, तो हम रख देते जहाँ से आसानी से निकल जाए। चलो समीकरण एक में रख देते हैं, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखने पर, रखने पर, रखने पर, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, हम रख देते हैं, है ना। ओके, समीकरण एक में रखने पर कैसे रखेंगे, तो एक हमारे पास नौ वाई है ना, तो नौ वाई है मतलब y के जगह पे अगर नौ रखेंगे तो नौ नौ इक्यासी, डायरेक्ट कर सकते हैं कि x बराबर जो जाएगा इक्यासी और माइनस के चार और बट्टे में ग्यारह, तो इक्यासी में से चार जाएगा तो हमारे पास सतहत्तर और बट्टे में ग्यारह आ जाएगा, तो ग्यारह से काटेंगे ग्यारह सत्ते सतहत्तर, यानी x बराबर, x बराबर हम कह सकते हैं सात आएगा। क्या आ जाएगा बाबू, x बराबर जो है ना वो सात आ जाएगा, है ना। तो x का मान सात आ गया, y का मान नौ आ गया। तो हमें कहता है भिन्न ज्ञात करने के लिए, वह भिन्न क्या है, तो भिन्न हमने माना था x बट्टा वाई, तो भिन्न हमने माना था x बट्टा वाई, तो x के जगह पे हम रखेंगे कितना, x के जगह पे लिखेंगे सात और y के जगह पे कितना लिखेंगे नौ, तो सात बट्टा नौ, यही हमारे पास आंसर हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों, आपने ये प्रश्न सॉल्व कर लिया, यानी भिन्न जो हमारे पास आया सात बट्टा नौ, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। आइए अगला प्रश्न जो कि इस चैप्टर का लास्ट प्रश्न है प्यारे बच्चों, बहुत मजा मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए लास्ट प्रश्न को हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे क्या कहता है, पाँच वर्ष बाद जैकब की आयु और उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी, ये पहला कंडीशन। फिर कहता है पाँच वर्ष पूर्व जैकब की आयु आयु उसके पुत्री की आयु पुत्र की पुत्र की आयु की सात गुनी थी, ये हमारे पास दूसरा कंडीशन। उनकी वर्तमान आयु क्या है, जैकब की वर्तमान आयु और आपको उसके पुत्र की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। तो हम क्या करेंगे, मान लेंगे सबसे पहले यहाँ पे लिखते हैं हल और लिखते हैं कि माना, माना भाई जैकब की आयु, माना क्या कर लेते हैं जैकब की आयु, ओके, जैकब की आयु, आयु हम मान लेते हैं एक्स वर्ष कह सकते हो, ठीक है, एक्स वर्ष, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू। अब हम आ, मान लेते हैं जैकब की पुत्री की आयु, पुत्र की आयु ना, तो जैकब के पुत्र की आयु, पुत्र की आयु क्या मान ले बाबू, तो मान लेते हैं इसको वाई वर्ष, वाई वर्ष, ठीक है। अब क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पे ध्यान से देखना क्या है कि ये तो मैंने मान लिया, फिर कहता है पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद हमें फिर जैकब की आयु निकालना है और जैकब के पुत्र की आयु, बाद का मतलब आगे मतलब आपको जोड़ना है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि शर्त एक से, शर्त एक से क्या कहता है, पाँच, शर्त एक से नहीं, ये शर्त एक अभी नहीं होगा प्यारे बच्चों, शर्त एक बाद में होगा, हम आपको बताते हैं। अभी हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, लिखेंगे यहाँ पे कि पाँच वर्ष बाद, पाँच वर्ष बाद जो है ना जैकब, जैकब है ना एवं, एवं जैकब के पुत्र की आयु, पुत्र की आयु, ठीक है, ये लिखेंगे। क्या हो जाए बाद यानी प्लस, पांच वर्ष बाद, तो पांच वर्ष बाद जैकब के पुत्र की आयु क्या होगा, एक्स प्लस के क्या होगा, एक्स प्लस के पांच हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, ये मैंने कर दिया। उसके बाद जैकब के पुत्र की आयु क्या हो जाएगा, तो वाई प्लस के पाँच हो जाएगा, ये मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब देखो यहीं पे एक कंडीशन क्या कहता है, पांच वर्ष बाद जैकब के आयु उसके पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी, पुत्र की आयु से तीन गुनी हो जाएगी। तो एक चीज यहाँ पे याद रखना, कंडीशन तीन गुनी हो जाएगी। तो प्यारे बच्चों जैकब की आयु एक्स प्लस पाँच है और जैकब की आयु, जैकब के पुत्र की आयु वाई प्लस पाँच है, तो दोनों को बराबर करने के लिए तीन से गुना किस में करेंगे, तो प्यारे बच्चों आप कहेंगे सर बाप का उम्र तो ज़्यादा ही होगा, पुत्र का उम्र कम होगा, तो जिसमें कम होता है उसमें ही मल्टीप्लाई करते हैं, तो इसमें हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत, ये बराबर हो जाएंगे। तो जब ये आ गया तो ये शर्त एक को डिफाइंड कर दिया, तो यहाँ पे लिख सकते हो आप शर्त एक से, है ना, ये आया। अब यहाँ से हम हल करते हैं, क्या करेंगे प्यारे बच्चों, x प्लस के पाँच हो जाएगा बराबर में तीन वाई, तो ये हो जाएगा तीन वाई और प्लस में पाँच तीन पंद्रह। यहाँ से हम निकाल लेते हैं समीकरण, क्या निकालेंगे बाबू समीकरण कैसे निकालेंगे, x और प्लस में, सॉरी प्लस में नहीं माइनस में होगा, क्या होगा माइनस में, इसको इरेज करो, कैसे कहूँ यारा कि प्यार कैसे होता है, ये देखो प्लस का तीन वाई है ना, इधर आ गया तो माइनस का तीन वाई और बराबर में प्लस का पंद्रह है, प्लस का पाँच पक्षांतर करेंगे तो माइनस का पाँच हो जाएगा, तो x माइनस के तीन वाई और बराबर पंद्रह में से पाँच गया तो दस, ये समीकरण एक हो जाएगा। तो आपने अभी तक तो सिर्फ समीकरण ही बना रहा है, तो समीकरण एक आ गया, अब तो निकाल सकते हो आसानी से, जब यही मेन फंडा है। अब शर्त टू से चलते हैं, शर्त टू से, शर्त टू क्या कहता है प्यारे बच्चों, शर्त टू, टू कहता है कि अब देखो पांच वर्ष पूर्व जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु की सात गुनी थी। पांच वर्ष पूर्व, पूर्व मतलब क्या हुआ पीछे, जब पूर्व यानी पीछे की बात किया तो हम घटाते हैं, तो हम यहाँ पे लिखे शर्त टू से पांच, या ऐसे लिख लो, क्या लिखेंगे बाबू, इसको मिटा दो, है ना, पांच वर्ष पूर्व, पूर्व जैकब, जैकब एवं, एवं जैकब, जैकब के पुत्र की आयु, के पुत्र की आयु क्या लिखेंगे, पुत्र की आयु। ओके, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो जैकब के पुत्र की आयु, अब जैकब के पुत्र की आयु हम कैसे लिखेंगे, पांच वर्ष पूर्व कह रहा है ना, तो भाई लिख लेते हैं पांच वर्ष पूर्व हमारे पास जैकब की आयु पहले क्या होगा, तो x माइनस पाँच घटाना है आपको, उसका बराबर y माइनस पाँच, ये मैंने कर दिया। अब कितनी गुनी थी प्यारे बच्चों, ये ध्यान रखना है। तो पाँच वर्ष पूर्व जो है ना जैकब की आयु उसके पुत्र की आयु को कितनी गुनी थी, सात गुनी थी। तो सात किस में मल्टीप्लाई करेंगे, आ, तो हम प्यारे बच्चों बाप का तो उम्र ज़्यादा ही होगा, कम वाले में ना गुना करते, कम पुत्र का होगा तो सात से इसमें मल्टीप्लाई कर दो। अब यहाँ से क्या करेंगे, x माइनस के पाँच बराबर में ये हो जाएगा सात वाई माइनस के सात पचे पैंतीस। हम क्या करेंगे, x प्लस का सात वाई इधर आया तो माइनस के सात वाई और बराबर में माइनस के ये पैंतीस तो पैंतीस और माइनस है प्लस का ये पाँच हो जाएगा। अब क्या करेंगे, x माइनस के सात वाई बराबर में पैंतीस, ये हमारे पास पैंतीस है, कितना हो जाएगा माइनस के प्यारे बच्चों तीस हो जाएगा। ये समीकरण हमारे पास क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अगर आप चाहो तो माइनस हटाने के लिए आप कॉमन ले सकते हो, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देख लेते हैं सब कुछ ठीक है ना, एक्स माइनस पाँच, हाँ सात वाई माइनस के सात पच्चीस पैंतीस, ठीक है, एक्स माइनस के प्लस का इधर आ गया, माइनस का उधर गया तो प्लस, ठीक है। तो ये समीकरण एक और ये समीकरण दो। अब यहाँ से आपको एक्स और वाई का मान निकालना है प्यारे बच्चों, तो इतना तो आप कर ही सकते हैं, इससे ज़्यादा अब हम नहीं करेंगे। ये आपके लिए समझो लास्ट प्रश्न आपके लिए, आंसर हमें बताना कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो प्यारे बच्चों आप समझ गए होंगे, है ना, हम आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत की, इसका नोट्स मिल जाएगा हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप में, नंबर है पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस, ठीक है। ओके, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।